नमस्कार, स्वागत है ncert classes Tonk में। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे past tense को, भूतकाल जिसे हिंदी में कहा जाता है। इससे पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था tense, tense के प्रकार, सेंटेंसों के प्रकार और present tense को पूरा पढ़ा था। और उसके आगे जो अगला tense है वह है past tense. तो सबसे पहले हम past tense के भागों को जानेंगे। पहला भाग है simple past, simple past tense, simple past tense. दूसरा है पास्ट कंटिन्यूअस tense. तीसरा भाग है पास्ट परफेक्ट tense और चौथा भाग है पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. ये चार भाग है, प्रत्येक tense के चार भाग होते हैं, सिंपल, कंटिन्यूअस, परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस। इसे पास्ट इंडेफिनिट भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये चार भाग हुए हैं। अब पहले भाग को हम पढ़ेंगे, सबसे पहले सिंपल past tense को। सबसे पहले हम सिंपल past tense की पहचान के बारे में जानेंगे। तो सिंपल past tense की जो पहचान है वह है जो कोई भी कार्य खत्म हो चुका है। पहचान, कार्य खत्म हो चुका है। कोई भी अगर कार्य खत्म हो चुका है तो वो सिंपल past tense में हम व्यक्त करते हैं उसे सिंपल past tense से। कोई भी पास्ट में, भूतकाल में रूटीन एक्शन हो, भूतकाल के रूटीन एक्शन, भूतकाल के रूटीन एक्शन के लिए भी सिंपल past tense का प्रयोग करते हैं। जैसे यहां उदाहरण के तौर पे हम लिखेंगे I went to school by bus every day. वो प्रत्येक दिन किससे विद्यालय जाता था? बस से विद्यालय जाता था, ठीक है। तो ये कह रहा है कि मैं प्रत्येक दिन बस से, मैं रोजाना बस से विद्यालय जाता था। तो ये पास्ट का रूटीन एक्शन था इसका, तो इसे सिंपल past tense से व्यक्त किया गया है। उसके बाद में यदि हिंदी वाक्यों के अंत में, यदि हिंदी वाक्यों के अंत में, वाक्यों के अंत में गया, गई, गए, देखे, ता था, ता थी, ता थे आदि शब्द आते हैं, आदि शब्द आते हैं, तो वो वाक्य भी सिंपल Past tense का होगा। ठीक है, तो ये है सिंपल Past tense की पहचान, जिसके द्वारा हम सिंपल Past tense को पहचानते हैं। इसके अलावा जो सिंपल Past tense के सेंटेंस है उनको किस तरह से पहचानते हैं वो देखेंगे आगे। अब इस सेंटेंस के जो वाक्य होंगे पांच प्रकार के होंगे। तो सबसे पहले जो वाक्य है वह है अफर्मेटिव सेंटेंस, उसको जान लेते हैं विस्तार से। अफर्मेटिव सेंटेंसेज, इसे हम साधारण वाक्य या सकारात्मक वाक्य भी कह सकते कहते हैं हिंदी में, साधारण वाक्य, साधारण वाक्य। ठीक है, अब इसके अंदर किस तरह से मतलब स्ट्रक्चर इसका क्या होता है, सेंटेंस का क्या फॉर्मेट होता है और किस तरह से हम पहचान करते हैं कि ये वाक्य पास्ट सिंपल या सिंपल Past tense का है। तो ये इसका जो सूत्र होता है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। इसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है सभी सब्जेक्ट के साथ में, सभी सब्जेक्ट्स के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। सारे के सारे जो सब्जेक्ट है उनके साथ में अफर्मेटिव जो सेंटेंस है, अफर्मेटिव सेंटेंस के अंदर, ये साधारण वाक्य के अंदर सभी के साथ में वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। अब हम जानेंगे उदाहरण से। पहला जो वाक्य है हमारा साधारण वाक्य, उसे हम जानेंगे, हम वहां थे, या फिर हम कहें कि हम वहाँ गए। यहाँ पर हमको कहें, लिखेंगे हम वी गए है तो जाने की फर्स्ट फॉर्म होती है गो, सेकंड फॉर्म होती है वेंट और थर्ड फॉर्म होती है गोन। तो यहाँ पर हम वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग करेंगे, we went there, we went there. तो यहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया है सब्जेक्ट के बाद में, और ये हमारे पास में दूसरा स्थान है वहाँ। अगला वाक्य है वह गीत गाता था। वह को कहेंगे अंग्रेजी में ही, गाता गाने को कहेंगे सिंग, और सिंग की सेकंड फॉर्म होती है sang. He sang a song, he sang a song. तो यहाँ पर हमने वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया है। तो जो अफर्मेटिव सेंटेंस होते हैं उसमें हम वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। अब हम बात करेंगे नेगेटिव सेंटेंस के बारे में। नकारात्मक वाक्य, सिंपल past tense के नकारात्मक वाक्य का जो सूत्र होता है सबसे पहले वो जान लेते हैं। सब्जेक्ट प्लस सब्जेक्ट के बाद में सहायक क्रिया के रूप में डिड का प्रयोग करते हैं और डिड के तुरंत बाद नॉट लगाते हैं और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं सभी सब्जेक्टों के साथ में और ऑब्जेक्ट। यहाँ देखिए जो सहायक क्रिया है हेल्पिंग वर्ब डिड, ये जो डिड का प्रयोग करेंगे सभी सब्जेक्ट्स के साथ में करेंगे, सभी सब्जेक्ट्स के साथ। और जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे वो भी हम सभी सब्जेक्ट के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लगाएँगे, ठीक है, सभी सब्जेक्ट्स के साथ। तो वर्ब जो ये तो होगी मेन वर्ब, ठीक है, मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब सभी सब्जेक्टों के साथ में समान हम प्रयोग में लेंगे यहाँ पर। तो यहाँ एक सेंटेंस हम लेते हैं, वह गाना नहीं गाता था, वह गाना नहीं गाता था, वह गाना नहीं गाता था, पहले नहीं गाता था, ठीक है, बात पास्ट की की जा रही है तो वह को हम लिखेंगे ही, नहीं आ रहा है, नहीं शब्द है तो नकारात्मक वाक्य है, और नकारात्मक वाक्य में हम सहायक क्रिया के रूप में डिड का प्रयोग करते हैं। He did not यहाँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे, सिंग ए सॉन्ग। ठीक है, तो यहाँ पर जो हेल्पिंग वर्ब के रूप में तो सभी सब्जेक्टों के साथ में हम प्रयोग करेंगे डिड का, और जो वर्ब है मेन वर्ब, मेन वर्ब में हम फर्स्ट फॉर्म लगाएँगे। ठीक है, मेन वर्ब में क्या लगाएँगे, फर्स्ट फॉर्म लगाएँगे। तो ये हमारे अफर्मेटिव और नेगेटिव दो सेंटेंस हुए हैं। अब हम जानेंगे क्वेश्चन मार्क वाला जो चिन्ह होता है, प्रश्नवाचक इंट्रोगेटिव सेंटेंस और इंट्रोगेटिव नेगेटिव और डब्ल्यू एच वर्ड वाले, इन तीनों के हम सूत्र लिखेंगे सबसे पहले। तो इसमें तो सबसे पहले सहायक क्रिया का डिड के रूप में प्रयोग होगा, उसके बाद में सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और अंत में ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट के बाद में यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह जो क्वेश्चन मार्क लगाएँगे। और अगर इंट्रोगेटिव नेगेटिव हो तो वहाँ पर हम डिड से शुरू करेंगे वाक्य को, सब्जेक्ट के लगा के उसके तुरंत बाद नोट का प्रयोग करेंगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे, ऑब्जेक्ट और प्रश्नवाचक चिन्ह। ठीक है, और डब्ल्यू एच वर्ड वाले वाक्य में क्या है कि डब्ल्यू एच वर्ड को सबसे पहले लिखते हैं, डब्ल्यू एच वर्ड सबसे पहले लिखेंगे, उसके बाद में सहायक क्रिया के रूप में डिड, उसके बाद में सब्जेक्ट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ऑब्जेक्ट और क्वेश्चन मार्क। ठीक है, इन तीनों सूत्रों से हम ये जो हमारे इंट्रोगेटिव सेंटेंस है इनको हम बनाते हैं। एक वाक्य लेते हैं, उसी के हम पाँच वाक्य बनाएँगे जो हमारा अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और सारे के सारे वाक्य उसी के अंदर आ जाएँगे। तो हम एक वाक्य लेंगे कि वह, यहाँ वाक्य है मैंने तुम्हें देखा, इसी सेंटेंस के हम पाँच वाक्य बनाएँगे। सबसे पहले बनाएँगे हम पॉजिटिव वाक्य और इसे हम कहेंगे अफर्मेटिव सेंटेंस। मैंने, आई, तुम्हें देखा, देखने को कहते हैं सी, और सी की सेकंड फॉर्म होती है सा, और तुम्हें को हम कहेंगे यहाँ यू, आई सा यू. उसके बाद में नेगेटिव सेंटेंस होगा। नेगेटिव सेंटेंस में आई डिड नॉट, यहाँ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करेंगे, I did not see you. Question mark वाला जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है उसमें सहायक क्रिया का प्रयोग पहले किया जाता है। ठीक है, सहायक क्रिया का प्रयोग हम पहले करेंगे, did I, did I see you, क्या मैंने तुम्हें देखा। और क्वेश्चन मार्क वाला जो नेगेटिव सेंटेंस होता है, did I not see you. उसके बाद में जो आखिरी वाक्य हम बनाएँगे डब्ल्यू एस वर्ड वाला, मैंने तुम्हें कहाँ देखा या मैंने तुम्हें कब देखा। तो कब देखने के लिए हम बनाएँगे when did I see you, मैंने तुम्हें कब देखा, मैंने तुम्हें कब देखा, मैंने तुम्हें कब देखा। ठीक है, तो ये हमारे पाँच वाक्य जो है सिंपल Past tense के, और पाँचों के हमने सूत्र इस में बताए हैं, एक एक वाक्य को बनाया है दोबारा से। तो ये हमारा सिंपल Past tense कंप्लीट हुआ है। अब हम पास्ट कंटिन्यूस tense को जानेंगे, उसकी बेसिक्स के बारे में, वर्ब के बारे में, हेल्पिंग वर्ब के बारे में। तो सबसे पहले पास्ट कंटिन्यूस की पहचान हम जान लेते हैं कि पास्ट कंटिन्यूस के वाक्य को किस तरह से हम हिंदी वाक्य को कैसे पहचानते हैं और अंग्रेजी वाक्य को कैसे पहचानते हैं। तो यहाँ पर भूतकाल में किसी कार्य का जारी रहना, भूतकाल में किसी कार्य का जारी रहना व्यक्त होता है। एक तो भूतकाल के अंदर किसी भी कार्य का जारी रहना जो व्यक्त होता है वो होता है पास्ट कंटिन्यूस tense से। दूसरा, जो हिंदी वाक्यों के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आदि शब्द आते हैं, आदि शब्द आते हैं। हिंदी वाक्यों के अंत में तो ये शब्द आते हैं। उसके अलावा जो कोई भी कार्य भूतकाल में जारी रहता है, कंटिन्यूस होता है, तो उसमें भी हम पास्ट कंटिन्यूस tense का प्रयोग करते हैं। ठीक है, उसके बाद में हम यहाँ पर सहायक क्रिया, जो हेल्पिंग वर्ब है इस tense की, वो जानेंगे। सभी पूरे के पूरे जो वाक्य हैं उसमें जो सहायक क्रिया प्रयोग में लेंगे, हेल्पिंग वर्ब सहायक क्रिया, सहायक क्रिया, सहायक क्रिया के रूप में वॉज और वर, वाज और वर का प्रयोग करते हैं। अब यहाँ पर दोनों का प्रयोग अलग-अलग सब्जेक्टों के साथ में किया जाता है। जो वाज का प्रयोग करेंगे वो आई, ही, सी, इट, नेम और सिंगुलर नाउन के साथ में, सिंगुलर नाउन के साथ में। यहाँ पर ध्यान रखना है कि आई के साथ भी वाज का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आई के साथ भी किसका प्रयोग करते हैं, वाज का प्रयोग करते हैं। और जो वर का प्रयोग करेंगे वो करेंगे You, we, दे और प्लूरल नाउन। प्लूरल नाउन बहुवचन संज्ञा। You, we, दे और बहुवचन संज्ञा के साथ में किसका प्रयोग करेंगे? वर का प्रयोग करेंगे। और यहाँ पर जो मेन वर्ब है, मेन वर्ब कंटिन्यूस tense जितने भी होते हैं ना, उसमें सभी में मेन वर्ब में आईएनजी लगाते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में। मेन वर्ब में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में क्या लगाएँगे? आईएनजी लगाएँगे। अब इनके चारों पांचों जो सेंटेंस है उनके सूत्र हम लिख लेते हैं एक साथ। पहला जो है अफर्मेटिव सेंटेंस वाला, पॉजिटिव वाक्य के सकारात्मक वाक्य होता है ये। तो इसमें सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में सब्जेक्ट के अनुसार और वॉज और वर में से हम प्रयोग करेंगे। उसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं और ऑब्जेक्ट लिखा जाता है। ठीक है, ये हो गया अफर्मेटिव सेंटेंस का सूत्र। उसके बाद में नेगेटिव सेंटेंस में सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में सहायक क्रिया के रूप में वाज और वर का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद में सहायक क्रिया के तुरंत बाद नेगेटिव सेंटेंस में नोट लगाते हैं। नॉट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और ऑब्जेक्ट। क्वेश्चन मार्क जो हमारा होता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस, इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हम लिखेंगे सबसे पहले सहायक क्रिया वाज और वर, उसके बाद में सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के तुरंत बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं, ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बाद में प्रश्नवाचक चिन्ह जो लगाते हैं। ठीक है, उसके बाद में प्रश्नवाचक नकारात्मक अगर इंट्रोगेटिव नेगेटिव हो तो वाज वर सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के तुरंत बाद नोट का प्रयोग करते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं, ऑब्जेक्ट और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह। डब्ल्यू एच वर्ड में सबसे पहले डब्ल्यू एच वर्ड लिखेंगे, उसके तुरंत बाद सब्जेक्ट के अनुसार वाज वर का प्रयोग करते हैं, फिर सब्जेक्ट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, ऑब्जेक्ट और प्रश्नवाचक चिन्ह। ठीक है, तो इस तरह से पहला जो अफर्मेटिव सेंटेंस है उसमें सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में सब्जेक्ट के अनुसार सहायक क्रिया वाज वर, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म उसमें आईएनजी लगाते हैं और फिर ऑब्जेक्ट लिखते हैं। और नेगेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट के बाद में सहायक क्रिया आएगी, उसके बाद में नोट का प्रयोग करते हैं और सेम वही चीज है।
प्रश्नवाचक वाक्य जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होते हैं उससे हम सहायक क्रिया से शुरू करते हैं, उसके बाद में सब्जेक्ट और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के आईएनजी लगाने के बाद में ऑब्जेक्ट और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का ध्यान जरूर रखना है। और नकारात्मक वाक्य में सब्जेक्ट के बाद में हमें नोट लगा देना है। और डब्ल्यू एच वर्ड में डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू करते हैं और सब्जेक्ट के अनुसार सहायक क्रिया लगाते हैं और उसके बाद में सब्जेक्ट के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, ऑब्जेक्ट और प्रश्नवाचक चिन्ह लगाते हैं। अब हम एक वाक्य से समझेंगे, इसके पूरे पांचों सेंटेंस हम बनाएंगे एक वाक्य लेकर कि किस सब्जेक्ट के साथ में कौन सी सहायक क्रिया का हम प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो हम वाक्य लेते हैं, वह खेल रही थी, वह खेल रही थी। ठीक है, ये एग्जाम्पल हमने लिया है। अब इसके हम पांच वाक्य बनाएंगे। ठीक है, पांच वाक्य बनाएंगे तो सबसे पहले हम बनाएंगे इसका पॉजिटिव सेंटेंस, अफर्मेटिव सेंटेंस बनाएंगे। तो अफर्मेटिव सेंटेंस इसका बनेगा, जो हिंदी में हमारा है ये अफर्मेटिव सेंटेंस ही है। ठीक है, वह खेल रही थी, थी मतलब यह है स्त्रीलिंग, तो वह को हम अंग्रेजी में यहां लिखेंगे सी, और सी के साथ में सहायक क्रिया के रूप में प्रयोग करेंगे वाज का। खेलने को कहा जाता है प्ले, और प्ले के साथ में लगाएंगे हम आईएनजी। शी वाज प्लेइंग, वह खेल रही थी। ठीक है, इसी वाक्य को अगर हम नकारात्मक नेगेटिव सेंटेंस बनाते हैं तो यहां पर सब्जेक्ट के बाद में सहायक क्रिया और सहायक क्रिया के बाद में नोट का प्रयोग करते हैं। तो she was not playing, she was not playing, वह नहीं खेल रही थी। ठीक है, ये हमारा नेगेटिव सेंटेंस है। सब्जेक्ट वो सहायक क्रिया वाज लगाया, उसके बाद में नॉट, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और ऑब्जेक्ट। उसके बाद में हम क्वेश्चन मार्क वाला जो इंट्रोगेटिव होता है वो बनाएंगे। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में सबसे पहले सहायक क्रिया आई थी, क्या वह खेल रही थी, was she playing, was she playing, और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह। ठीक है, सबसे पहले हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद में सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के बाद में मेन वर्ब में आईएनजी, यहां ऑब्जेक्ट नहीं है। उसके बाद में क्वेश्चन मार्क जो, अ, वाला जो सेंटेंस होता है नेगेटिव, उसको बनाएंगे तो उसमें क्या करते हैं कि सारा का सारा वैसे होता है, बस सब्जेक्ट के बाद में क्या लगा देते हैं हम, इसमें नोट लगा देते हैं। वॉज शी नॉट प्लेइंग, Was she not playing, क्या वह नहीं खेल रही थी। ठीक है, अब हम बनाएँगे वाक्य डब्ल्यू एच वर्ड वाला। डब्ल्यू एच वर्ड वाला वाक्य बनाएँगे, डब्ल्यू एच वर्ड वाले। वह कहाँ खेल रही थी, वह कहाँ खेल रही थी, तो कहाँ को हम अंग्रेजी में कहते हैं वेहर। कहाँ शब्द यहाँ पर डब्ल्यू एच वर्ड है, वेहर वॉज, कहाँ खेल रही थी, वेहर वाज शी प्लेइंग। ये हमारा क्वेश्चन मार्क। तो इस सेंटेंस में हमने पाँचों के पाँचों सेंटेंस कंप्लीट बनाए हैं। तो ये पास्ट कंटिन्यूस tense है, पास्ट कंटिन्यूस tense के सारे सूत्र बताए हैं और वाक्य का, हिंदी वाक्य को अंग्रेजी में बनाया है, किस प्रकार से सब्जेक्ट के साथ में सहायक क्रिया किस प्रकार से प्रयोग में लेते हैं। अब हम अगला सेंटेंस tense पढ़ेंगे, past perfect tense. Past perfect tense, तो सबसे पहले इसकी जो पहचान है वह जान लेते हैं। पहचान, भूतकाल में किसी कार्य का पूर्ण होना, भूतकाल में किसी कार्य का पूर्ण होना। और हिंदी वाक्यों के जो अंत में आता है वो आता है चुका था, चुकी थी, चुके थे आदि शब्द। अगर हिंदी वाक्यों के अंत में ये शब्द आते हैं तो वो वाक्य हम बनाएँगे पास्ट परफेक्ट tense में, ठीक है, आदि शब्द। अब यहाँ पर हम पास्ट परफेक्ट tense की सहायक क्रिया के बारे में जान लेते हैं। हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब सहायक क्रिया। तो हेल्पिंग वर्ब के रूप में यहाँ हेड का प्रयोग किया जाता है और जो हेड का प्रयोग किया जाता है वह सभी सब्जेक्ट्स के साथ किया जाता है, सभी सब्जेक्ट्स के साथ। यहाँ पर he, she, it, name, singular, plural, I, we, you, they सभी के साथ में हेड का प्रयोग किया जाता है सहायक क्रिया के रूप में। इस tense में केवल एक ही सहायक क्रिया है। उसके बाद में जो मेन वर्ब होती है, मेन वर्ब में वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं, थर्ड फॉर्म का प्रयोग करते हैं। मेन वर्ब जो होती है वो होती है वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, ठीक है। अब सबसे पहले तो इसके जो पांचों सेंटेंस बनेंगे उनके हम सूत्र लिखते हैं और उसके बाद में एक सेंटेंस हम बनाएंगे, उसके पांच वाक्य बनाएंगे अंग्रेजी में ट्रांसलेशन करके। तो सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन मार्क से पॉजिटिव सेंटेंस, अफर्मेटिव सेंटेंस होता है, नेगेटिव क्वेश्चन मार्क, ये जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होता है और इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस और W H word, W H word, ठीक है। तो जो हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस होगा उसमें सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट के तुरंत बाद सहायक क्रिया के रूप में हेड और वर्ब की थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट। ये हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस का सूत्र है। नेगेटिव, अफर्मेटिव ये जो नेगेटिव सेंटेंस होता है इसमें सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में सहायक क्रिया के रूप में हेड, हेड के तुरंत बाद हम नोट का प्रयोग करते हैं और वर्ब की थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट। जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होते हैं उसमें सहायक क्रिया पहले लगाते हैं सब्जेक्ट से और हेड के तुरंत बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म और ऑब्जेक्ट और अंत में क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क जो इंट्रोगेटिव नेगेटिव होते हैं उसमें हेड, सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के तुरंत बाद नॉट, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाते हैं। और डब्ल्यू एच वर्ड वाले जो सेंटेंस होते हैं इसमें सबसे पहले हम लिखेंगे डब्ल्यू एच वर्ड को, जो भी प्रश्नवाचक हमारा डब्ल्यू एच का शब्द होगा उसे लिखेंगे। उसके बाद में सहायक क्रिया के रूप में हेड, सब्जेक्ट, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ऑब्जेक्ट और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह। ये हमारे पांचों सेंटेंस के पांच जो सूत्र है वो हो गए हैं। अब हम एक वाक्य लेंगे और उसी के पांचों के पांच सेंटेंस हम बनाएंगे। पहला वाक्य है अफर्मेटिव सेंटेंस, राम घर जा चुका था। तो सब्जेक्ट में है राम और सभी सब्जेक्टों के साथ में हम पास्ट परफेक्ट टेंस में सहायक क्रिया के रूप में हेड का प्रयोग करते हैं, हेड। और यहाँ वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे तो go went gone, Ram had gone, had gone home. अगला वाक्य है negative sentence, Ram had, had के बाद में हम लगाएंगे नॉट गॉन होम, राम घर नहीं जा चुका था।
अगला वाक्य है प्रश्नवाचक वाक्य। तो यहाँ पर सहायक क्रिया हेड से शुरू करेंगे। हेड राम गोन होम और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह। क्या राम घर जा चुका था? अगला है, क्या राम घर नहीं जा चुका था? Had Ram not gone home और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह। राम घर कब जा चुका था? तो यहाँ पर कब है जो डब्ल्यू एस वर्ड है, इसको कहेंगे अंग्रेजी में वेहन कहते हैं कब को। वेहन हेड राम वर्ब की थर्ड फॉर्म गॉन होम। यहाँ सभी सेंटेंसों में इस सब्जेक्ट द्वारा कोई गति नहीं हो रही है, या तो वो पहुँच चुका है या वो वहाँ से गया ही नहीं, इसलिए एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, टू का। तो यहाँ पर दोनों ही स्थितियों में यह है कि वो या तो उस स्थान से उस स्थान पर या तो पहले ही पहुँच चुका है या वहाँ से गया ही नहीं, इसलिए यहाँ पर प्रीपोजिशन के रूप में टू का प्रयोग हमने नहीं किया है। तो ये पाँचों के पाँचों सेंटेंस जो है पास्ट परफेक्ट tense के है। अगला हमारा सेंटेंस, अ, tense होगा past perfect continuous. Past perfect continuous tense. तो सबसे पहले पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense के बारे में पहचान क्या होती है इसकी, कि कोई कार्य भूतकाल में जारी हुआ था, भूतकाल में किसी कार्य का शुरू होना, कोई कार्य भूतकाल में शुरू हुआ था और भूतकाल में जारी रहा था, भूतकाल में जारी रहा था तथा भूतकाल में ही समाप्त हो गया था, भूतकाल में ही समाप्त हो गया था। ये तीनों ही स्थितियाँ एक ही सेंटेंस में होगी कि कोई कार्य भूतकाल में शुरू हुआ था और भूतकाल में जारी था और भूतकाल में ही वो समाप्त हो चुका था। ठीक है, और इसके अलावा जो पहचान है कि हिंदी वाक्यों के अंत में से रहा था, से रही थी, से रहे थे आदि शब्द आते हैं। हिंदी वाक्यों के अंत में की जो पहचान है वो क्या है कि हिंदी वाक्यों के अंत में से रहा था, से रही थी, से रहे थे आदि शब्द आते हैं। इस सेंटेंस में सबसे पहले हम जानेंगे सहायक क्रिया, सहायक क्रिया हेल्पिंग वर्ब, सहायक क्रिया helping verb. तो हेल्पिंग वर्ब में पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense में हेड बिन का प्रयोग करते हैं, हेड बिन, हेड बिन का प्रयोग करते हैं और सभी सब्जेक्टों के साथ में, सभी सब्जेक्ट्स के साथ, के साथ, सभी सब्जेक्ट्स के साथ करते हैं, हेड बिन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। उसके बाद में मेन वर्ब, मेन वर्ब जो मुख्य क्रिया के रूप में होता है, मुख्य क्रिया में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं, आईएनजी लगाते हैं। मेन वर्ब में क्या करते हैं, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं। अब इसमें किसी भी समय की अवधि या तो अवधि दी गई होती है या फिर एक निश्चित समय दिया गया होता है, उनके लिए सिंस और फॉर का प्रयोग करते हैं, सिंस का प्रयोग और फॉर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये जो सिंस का प्रयोग किया जाता है ये किया जाता है निश्चित समय के लिए, निश्चित समय के लिए। अब निश्चित समय के लिए में क्या आएगा, जैसे किसी महीने का नाम जून, किसी दिन का नाम मंडे, किसी सन का नाम सन 2000, उसके अलावा जो भी निश्चित समय होता है जैसे घड़ी का समय फाइव ओ क्लॉक, तो इनके साथ में तो हम क्या करेंगे, सिंस का प्रयोग करेंगे। और जो फोर का प्रयोग करते हैं वो करते हैं समय की अवधि के लिए, जो ये क्या होता है, अनिश्चित समय होता है समय की अवधि के लिए, जैसे two months, two days, two year और टू आवर्स। तो दो महीने, दो दिन, दो साल और दो घंटे, ये तो हो गए समय की अवधि। और ये जो जून, म-, मंडे, सन 2000 और 5 बजे, ये सब क्या है, एक निश्चित समय होता है, तो इनके साथ में हम प्रयोग करते हैं सिंस का और समय की अवधि के लिए प्रयोग करते हैं फोर का। अब हम इसके पांचों वाक्यों के जो सूत्र है, फॉर्मूले है, उनको लिखेंगे। पहला है अफर्मेटिव सेंटेंस, तो सब्जेक्ट सबसे पहले हम लिखते हैं इसमें। सब्जेक्ट के तुरंत बाद में सहायक क्रिया के रूप में हेड और हेड के बाद में लगाते हैं बिन। उसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं ऑब्जेक्ट लिखा जाता है उसके बाद, और ऑब्जेक्ट के बाद में समय के अनुसार सिंस या फॉर का प्रयोग करते हैं, सिंस या फॉर का, और अंत में हमारा जो टाइम होता है वो लिखते हैं हम, ठीक है। तो सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में हेड और उसके बाद बिन, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, ऑब्जेक्ट और समय अवधि के लिए फॉर और निश्चित समय के लिए सिंस का प्रयोग करते हैं और उसके बाद में टाइम लिखा जाता है। अब हम लिखेंगे नेगेटिव सेंटेंस में सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में had plus not plus been. यहाँ बिन का जो प्रयोग करते हैं वो नोट के बाद करते हैं, ठीक है। तो हेड और बिन के बीच में नोट, उसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाते हैं, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद में सिंस और फॉर में से किसी एक का प्रयोग करते हैं समय के अनुसार और अंत में समय लिखते हैं। ये हुआ जो हमारा नेगेटिव सेंटेंस होता है। अब हम लिखेंगे इंट्रोगेटिव सेंटेंस। तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस की जो शुरुआत करते हैं वो सहायक क्रिया हेड से करेंगे, उसके बाद में लिखेंगे सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के बाद में आएगा बिन प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, ऑब्जेक्ट, सिंस या फॉर और सिंस फॉर के बाद में टाइम और लास्ट में हमें लिखना है इसमें क्वेश्चन मार्क, प्रश्नवाचक चिन्ह जरूर लगाना है जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस होते हैं उनमें। अगला है इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस। इसमें सबसे पहले हेड शुरुआत करेंगे, उसके बाद में सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के बाद में नोट। नोट हमेशा तीसरे नंबर पर होता है। उसके बाद में बिन, बिन के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद में सिंस या फॉर में से समय के अनुसार प्रयोग लेंगे और टाइम, और टाइम के बाद में हम लिखेंगे इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह, ठीक है। उसके बाद में जो लास्ट है डब्ल्यू एच वर्ड वाला, सबसे पहले शुरुआत हम डब्ल्यू एच वर्ड से करेंगे, उसके बाद में सहायक क्रिया के रूप में हेड, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में लिखेंगे बिन, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद में सिंस और फॉर, उसके बाद में प्रयोग करते हैं हम टाइम का और टाइम के बाद में क्वेश्चन मार्क का। तो ये पांचों जो सेंटेंस है हमारे affirmative, negative, interrogative, interrogative negative और डब्ल्यू एच वर्ड वाले वाक्य, इनके सारे के सारे की जो है ये सूत्र है। इंट्रोगेटिव के जो ये अफर्मेटिव का है सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब, बिन, उसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, ऑब्जेक्ट और सिंस फॉर और टाइम। उसी तरह से ये सारे के सारे सेंटेंसों के जो फॉर्मूला है। अब एक सेंटेंस से हम पांचों के पांचों सेंटेंस बनाएंगे। हमारा जो वाक्य है वह दो वर्ष से एक किताब लिख रही थी, रही थी से, ठीक है, से रही थी आ रहा है, तो ये हमारा जो सेंटेंस है ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का होगा। अब यहाँ पर इसे हम, अ, पांचों, इसके पांचों के पांचों वाक्य बनाएंगे। तो सबसे पहले अफर्मेटिव वाक्य जो है इसका बनाएंगे। तो इसमें सबसे पहले सब्जेक्ट लिखते हैं। तो सब्जेक्ट क्या है, वह लिख रही थी, रही थी मतलब स्त्रीलिंग है तो ये आ जाएगा सी। सी के बाद में सहायक क्रिया के रूप में आएगा, इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाएंगे तो राइट, राइट में ई हटा देंगे, आईएनजी लगा देते हैं, राइटिंग ए बुक। अब यहां पर दो वर्ष से, दो वर्ष से लिख रही थी, अब वो कब, एक समय की अवधि दे दी गई है, यहां पर समय की अवधि दे दी गई है, इसलिए हम यहां पर प्रयोग करेंगे फॉर का, फॉर टू इयर्स। ठीक है, तो यहां पर समय की अवधि है दो वर्ष समय अवधि, इसलिए हमने किसका प्रयोग किया है, प्रीपोजिशन के रूप में फॉर का प्रीपोजिशन है ये यहां पर। अगला सेंटेंस हमारा है नेगेटिव। नेगेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट और सब्जेक्ट के बाद में हेड, सूत्र के अनुसार हेड के तुरंत बाद हम करेंगे नोट का प्रयोग, उसके बाद में been writing a book for two years. यहां पर नेगेटिव सेंटेंस है तो हेड और बिन के बीच में हमने किसका प्रयोग किया है, नोट का प्रयोग किया गया है। अगला है इंट्रोगेटिव सेंटेंस, क्वेश्चन मार्क वाला जो सेंटेंस होता है इसे हम सहायक क्रिया से शुरू करते हैं। उसके बाद में सब्जेक्ट सी, बिन, बिन के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में ING, writing a book for two years. अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह जरूर इसमें लगाना है। क्या वह दो वर्षों से, दो वर्ष से किताब लिख रही थी। अब अगला सेंटेंस हमारा बनेगा, क्या वह दो वर्ष से किताब नहीं लिख रही थी। तो हेड सी, सब्जेक्ट के तुरंत बाद नोट, क्योंकि नोट का प्रयोग हमेशा तीसरे स्थान पर करते हैं। Not been writing a book for two years और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगा दिया, ठीक है? अब हमारा वाक्य है डब्ल्यू एस वर्ड वाला। डब्ल्यू एस वर्ड वाले वाक्य में वह कब से एक किताब लिख रही थी, तो इसमें हम हटा देंगे किसको? समय को हटा देंगे, ठीक है? तो समय को हटाने के बाद में सिंस फॉर का प्रयोग भी नहीं होगा और समय भी नहीं आएगा। वह कब से एक किताब लिख रही थी, तो कब को क्या कहेंगे? वेन हेड सी, उसके बाद में आएगी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में I N G, she writing a book, वह कब से एक किताब लिख रही थी, ठीक है? तो ये।